इंडिया में सबसे जादे यूज होने वाला सिम है जियो 2023 में पब्लिश हुए एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जियो के पास 439 मिलियन यूजर से जो कि 2024 में 450 तक हिट कर जाएगा और इन सभी जियो यूजर्स के फोन पर अब चेक करके देखेंगे तो भई सभी लोग जो एक ही एक्सेस पॉइंट नेटवर्क से कनेक्टेड है इसी बज़ा से आपको जियो सिम यूजर्स करते हुए चाहिओ 4G हो या फिर 5G इंटरनेट स्पीड में काफी ups and downs देखने को मिलता है बट आज मैं आपको दिखाने बाला हूँ जियो के default access point को replace करके एक new access point को कैसे आप activate करेंगे अपने phone के अंदर चाहिओ कोई भी सिमोज जियो 4G या फिर 5G उसमें internet speed आपको मिलने में या फिर internet को यूजर्स करते हुए कोई का भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगा जियो के internet speed में 110% boost इस बहले access point name को अपने phone पर set करने पे आपको देखने को मिलेगा लेकिन इसे आपको step by step apply करना होगा तभी यह चीज आपको मिल सकता है तो चलिए बिना time waste किये इस वीडियो को start करते सबसे fast में हम लोग जियो सिम से जो default internet speed मिलता है उसे test करके देखेंगे उससे अभी कितना speed आ रहा है इसके बाद APN को create करेंगे create करने के लिए simply आप phone के setting option पर जाएए उसके बाद आपको sim card and mobile network करके एक option देखने को मिलेगा उस पर आपको tap करना है देन आप जियो sim को select कर लेना उसके बाद आपको एक plus icon दिख सकता है या फिर add APN, new APN करके भी लिखा हुआ रहे सकता है किसी किसी phone पर उस पर आपको click करके इस बाले form को open कर लेना होगा इसी form के अंदर सब कुछ step by step डालना है जो जो मैं आपको दिखाऊंगा तब ही आपके phone पर एक वाला APN से ही से create हो पाएगा सबसे first में name मिलता है आप name पर click करो और यहाँ पर आपको लिखना है neon space ls space i85 और यहाँ पर definitely आपको n और ls जो है capital letter में रखना है उसके बाद आता है APN, APN पर आपको geo.5g light सब कुछ एक साथ और small letter के अंदर लिखना है बट जे जो है first में starting में वो आपको capital में रखना होगा उसके बाद आता है proxy, not set, उसके बाद port, not set दन आता है username, username पर आपको geo.5g ind मतलब की India सब कुछ एक साथ और small letter में लिखना है उसके बाद password, not set, दन आ जाता है server server पर आपको definitely geo बाला default server डालना होगा जो की है www.go.com उसके बाद आपको मिलेगा mmsc, इसे आपको not set रखना होगा उसके बाद mms proxy, not set, ams port, not set, दन आता है mcc and mnc इसे आप बिल्कुल भी replace या फिर चेंज नहीं करना क्योंकि यह वाला जो चीज है ना आप जिस भी जगे पर है तो वो उसका area code है तो भाई आपको यह change नहीं करना है उसके बाद आता है authentication type इस पर जाके आप simply PAP और CHAP वाला जो last option आ रहा है उस पर set कर दना है उसके बाद APN type इसे भी आप changes ना करो इसके अंदर कुछ भी उसके बाद APN protocol यह किसी-किसी phone पर IPv4 या फे 6 हो सकता है इसे आपको change करके IPv4-6 पर set करना होगा उसके बाद APN roaming protocol यह भी किसी-किसी phone पर IPv4 या फे 6 हो सकता है उसे भी आपको change करके IPv4-6 पर set कर दना है इसके बाद आ जाता है one of the most important setting BRR लेकिन BRR देखने से पहले आप definitely टेक्नो माइड दूजर चनल को subscribe करके bell notification को on कर दिजिए जिससे आपको और जाता internet speed मिलने लग जाएगा तो चलिए आप देखते one of the most important setting BRR BRR देखिए सबसे पहले unspecified होगा इसे आपको un-tick करके इस बाद APN के साथ LTE, UMTS and उसके बाद EVDOB इन तीन BRR पे tick करके okay दबादना है बट अगर आपके phone पर एक से ज़्यादा या फिर दो से ज़्यादा BRR सपोर्ट नहीं करता है तो उस case में आप सिर्फ LTE बाला BRR को select करके okay कर सकतो जिससे भी आपके phone पर कोई साभी issue नहीं आएगा और आपको अच्छा खासा internet speed मिलता र जाकर इस बाले APN को save कर दो उसके बाद आपको यहाँ पर दो-दो APN देखने को मिलेगा एक तो जियो का default बाला and second number पर रहेगा neon LSI 85 इस पर आपको basically एक बाद टिक करके या फिर इस पर click करके अपने phone को definitely reboot या फिर reset कहलो जो भी आपके phone पर दिया रहता है power button बाला उसे मार या तरीके से आपके phone के साथ Geo SIM के साथ optimize हो जाएगा and आपको भर भर के internet speed provide कराएगा 4G phone पर 4G SIM से ही आपको 5G इतना internet speed आराम से मिलने लग जाएगा अभी अभी मैंने इस बाले APN को apply कर रहे है तो चलो फिर भी देखते इस से अभी कितना internet speed आ रहा है और यह वीडियो यह पर 4G SIM से 4G phone पर ही 5G को activate करके original 5G speed 4G phone पर ही पाना चाते हो इसके लिए यह 3 में से कोई सा भी आप वीडियो जाकर watch करो जो भी वाला सीमा भी use करते हो यह सारा वीडियो 100% working है and किसी भी 4G phone पर original 5G speed को लाने के लिए step by step guide है जो कि आपको definitely देखना चाहिए तो चलिए आज क के लिए बस इतना आई मैं मिलता हूँ आप से इन सभी वीडियो में